Hello everyone, welcome to TestQuiz. TestQuiz में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम फिर प्रॉफिट एंड लॉस वाला जो हमारा चैप्टर चल रहा था उसका एक नया टाइप करने वाले हैं। क्लियर? तो आज के जो क्वेश्चंस हैं, ठीक है, वो कुछ इस बेस्ड रहेंगे कि अगर हम किसी वस्तु को, आप लोग जो मैं बोल रही हूँ उसे नोट डाउन कीजिएगा, अगर हम किसी वस्तु को, ठीक है, खरीदा हम लोगों ने और उसे समान कीमत पर बेच दिया, ठीक है, तो उसमें अगर दो वस्तुएं हैं, एक में अगर एक्स प्रतिशत का लाभ होता है और दूसरे में एक्स प्रतिशत की हानि होती है। सपोज चार सौ रुप-, आठ सौ रुपये में मैंने कोई चीज़ खरीदा है, ठीक है, दोनों को समान कीमत पर बेचा और एक में मुझे बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है और दूसरे में मुझे बीस प्रतिशत की हानि हो रही है, तो उस पूरे सौदे में मुझे सिर्फ x square upon hundred percent की हानि ही होती है, ठीक है, उसमें हमें कोई भी फायदा नहीं होता है। तो कोई भी वस्तु को अगर समान कीमत पर आप बेचते हैं, ठीक है, समान कीमत पर बेचते हैं, उसमें एक्स प्रतिशत का लाभ और एक्स प्रतिशत की हानि होती है, तो उस पूरे सौदे में आपको सिर्फ हानि होगी और कितने प्रतिशत की हानि होगी तो वो आप देख पा रहे हैं एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड प्रतिशत की हानि होती है। ये तो रहा ट्रिक, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चंस को। तो सबसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, सौरभ परिजात को एक पंखा बीस प्रतिशत लाभ पर बेचता है जो उसे बीस प्रतिशत हानि पर बेच देता है। यदि पंखे का मूल्य चार सौ रुपये है तो कुल सौदे में लाभ या हानि का क्या होगा, क्या हुआ, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में आप क्या करेंगे, ये डायरेक्ट आपसे पूछ रहा है कि लाभ या हानि क्या हुआ पूछ रहा है। तो मैंने तो आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया है कि बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है और बीस प्रतिशत का हानि हो रहा है, मतलब कि एक्स प्रतिशत का ही लाभ हो रहा है और एक्स प्रतिशत का ही हानि हो रहा है। तो पूरे सौदे में ओवरऑल हमको एक्स प्रतिशत का हानि ही देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर एक्स की वैल्यू आप देख पा रहे हैं कि है ट्वेंटी, ठीक है। तो मैंने क्या फॉर्मूला बताया, x square upon hundred percent, twenty की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी का स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, और यही क्या होगा, four hundred upon hundred, zero से जीरो कैंसिल, मतलब कि पूरे सौदे में आपको चार प्रतिशत की हानि होगी।
क्लियर? इजी है ये इस टाइप का क्वेश्चन, बस क्वेश्चन को पढ़ना है और आपको समझना है, ठीक है, कि कोई वस्तु को अगर हम समान कीमत पर बेच रहे हैं, उसमें हमको एक्स प्रतिशत का लाभ और एक्स प्रतिशत की हानि होती है, तो पूरे सौदे में ओवरऑल क्या हुआ पूछेगा तो हानि होगी, और कितने की हानि हुई पूछेगा तो एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड से हम उतने प्रतिशत की हानि को निकाल देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। एक व्यक्ति बीस हजार रुपए की दर से दो मशीनें बेचता है, ठीक है, एक को बीस हजार में बेचा, दूसरे को बीस हजार में बेचा, ठीक है, एक पर उसे बीस प्रतिशत का लाभ हुआ और दूसरे पे उसे बीस प्रतिशत की हानि हुई, तो बताइए पूरे सौदे में उसे क्या मिला, ठीक है। तो हम पूरा नहीं निकालने वाले हैं क्योंकि हमें तो पता है कि जब भी ऐसा टाइप का क्वेश्चन आएगा तो हम क्या करेंगे, फॉर्मूला लगा देंगे। यहाँ पे x की वैल्यू अगेन ट्वेंटी है, ठीक है, और x स्क्वायर बाई हंड्रेड का अगर आप परसेंट निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है, ट्वेंटी स्क्वायर और ये हंड्रेड, मतलब कि चार प्रतिशत की हानि हमें देखने को मिलेगी। क्लियर? चलिए अब पढ़ते हैं हमारा next question, question number three. हमने वन कवर कर लिया, टू भी कवर कर लिया। एक दुकानदार दो घड़ियों में से प्रत्येक को सात सौ बीस रुपए में बेचा। पहले उसे बीस प्रतिशत की हानि हुई और दूसरे पर उसे बीस प्रतिशत का लाभ हुआ, ठीक है, तो पूरे सौदे में उसे क्या मिला, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले तो x की वैल्यू आपको ट्वेंटी पता चल गई, आपको पता चल गया, सेम यही चार प्रतिशत की इसमें आपको हानि हो रही है, है ना। अब चार प्रतिशत की हानि हो रही है और प्रत्येक को सात सौ बीस रुपए में बेचा जा रहा है, मतलब कि सेलिंग प्राइस जो विक्रय मूल्य है, एक को सात सौ बीस रुपए में बेचा और दूसरे को सात सौ बीस रुपए में बेचा, टोटल कितना हो गया, चौदह सौ चालीस रुपए हुआ, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, क्रय मूल्य निकालना है, तभी तो आप बता पाओगे ना कि उसमें आपको क्या मिला, ठीक है, कितने में खरीदे थे फिर कितने में बेचे हो, तो चार प्रतिशत का हानि तो हुआ है। चलिए देखते हैं कैसे हुआ है। तो x जो है ना, जो आपका जितने में आपने खरीदा था उसमें आपको चार प्रतिशत की हानि हुई है। चार प्रतिशत की हानि हुई है मतलब कि सौ में से नाइन्टी सिक्स परसेंट हो जाएगा ये, ठीक है। कोई भी वस्तु हंड्रेड परसेंट होती है, लेकिन अगर चार परसेंट की हानि हो रही है मतलब कि आप चार परसेंट उसमें से माइनस कर देंगे तो इसका नाइन्टी सिक्स परसेंट, तो x का नाइन्टी सिक्स परसेंट हमको क्या बता रहा है, चौदह सौ चालीस रुपये को बता रहा है, ठीक है, क्योंकि पूरे सौदे में चौदह सौ चालीस में ही तो उसको नाइन्टी सिक्स परसेंट मतलब चार प्रतिशत की हानि हो रही है, तो हम x की वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक। तो आ, अगर हम इसको ट्वेल्व से करते हैं, ठीक है? ये one four four zero into ये हंड्रेड इधर जाके ऊपर में ट्रांसफ़र होगा और ये नाइन्टी सिक्स, ठीक है? तो बारह के टेबल में आठ बार में आता है और बारह के टेबल में बारह बार आता है, ठीक है? आठ का टेबल आप पढ़ोगे तो पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है तो मैं यहाँ पर इसको डायरेक्ट पंद्रह लिख दूँगी, ठीक है? तो उसने पंद्रह सौ शायद कुछ गलत हुआ, ठीक है, पंद्रह, और ये पंद्रह मतलब पंद्रह इंटू हंड्रेड, ये हो गया पंद्रह सौ रुपये, ठीक है? तो इस तरह से आपने देखा कि उसने पंद्रह सौ रुपये उसकी क्या है, क्रय मूल्य है, और इसमें उसने बेचा कितना है, चौदह सौ चालीस रुपये में बेच दिया है दोनों को समान समान में, तो उसको चार प्रतिशत का लॉस हुआ है। क्लियर? चलिए अब देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत कम बनते हैं, लेकिन बाय डिफॉल्ट अगर आ गए ऐसे क्वेश्चन तो प्रतिशत हानि पूछेगा। आप डायरेक्ट इसमें एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड और then उसका परसेंट निकल जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन क्या है। The question four is eight thousand rupees में दो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम खरीदे गए, पहले को चालीस प्रतिशत लाभ पर और दूसरे को कितना चालीस प्रतिशत के हानि पर बेचा गया। यदि दोनों का विक्रय मूल्य समान है, दोनों को समान विक्रय मूल्य पर बेचा जा रहा है, तो दोनों के क्रय मूल्य में कितना अंतर था? तो सबसे पहले इसका क्रय मूल्य निकालेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, माना कि जो आ, पहला है, पहला वाला कितना था, एक्स रुपीज में खरीदा गया था, तो दूसरे वाले को टोटल कितना, आठ हजार रुपये में दो खरीदे हैं ना, तो दूसरा वाला आठ हजार माइनस एक्स, ठीक है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग प्रश्नानुसार लिख के आप इसको सॉल्व करेंगे। पहले वाले में चालीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है आपको, एक्स इंटू चालीस प्रतिशत का लाभ मतलब हंड्रेड प्लस फोर्टी, तो वन फोर्टी बाई हंड्रेड, और दूसरे वाले में एट थाउजेंड माइनस एक्स, इसमें आपको चालीस प्रतिशत का हानि हो रहा है, मतलब हंड्रेड माइनस फोर्टी सिक्सटी, तो ये क्या हो गया सिक्सटी बाई हंड्रेड। ये हंड्रेड से ये हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा, Eight thousand into sixty minus sixty x. ये सिक्सटी एक्स इधर आके प्लस हो जाएगा तो one forty plus sixty two hundred x, ठीक है? और ये eight thousand into sixty. Next step में आप क्या करेंगे, इस दो सौ रुपये को इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो ये टू हंड्रेड यहाँ आ जाएगा, ये ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कैंसिल और ये टू फोर्टी, ठीक है? सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ गया इसका आंसर, ठीक है? मतलब कि पहले वाले सिस्टम को उसने चौबीस सौ रुपये में खरीदा है और दूसरे वाले को कितने में खरीदा है, ए एट थाउजेंड माइनस एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर हंड्रेड, मतलब कि फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में उसने दूसरे वाले सिस्टम को खरीदा है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, तो दोनों के क्रय मूल्य में कितना अंतर था, पहला माइनस दूसरा कर दो या दूसरा माइनस पहला, क्रय मूल्य में अंतर निकालना है आपको, तो अंतर निकालिए fifty six hundred minus twenty four hundred, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो सिक्स में से फोर गया टू, फाइव में से टू गया थर्टी टू हंड्रेड, मतलब कि दोनों वस्तुओं के क्रय मूल्य में थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का डिफरेंस आया, ठीक है। इस तरह से ये कुछ थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन था, लेकिन हमें क्वेश्चन को पढ़ के उसको समझ के उस तरह से उसको सॉल्व करना है। आज की क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you.